लाइसेंस बनवाना बिना रिश्वार्ट दिये नहीं बनवास पे हैं लाइसेंस परिवन विभाग में सिर्फ वसूली चल रहे हैं तो कॉंग्रिस ने एक बार फिर से राज़सरकार का केराओ किया है दरसल आपको बता दे कि राज़साने राइपूर के आठीओ कार्याले राइपूर में लाइसेंस बनाने को लेकर एक बड़ा मामला सामने आया एक नहीं दो नहीं बलकि चार चार लोग एक साथ यश्रिकायत करते पाए गए हैं जिसमें लर्निंग लाइसेंस बनाने के लिए एक हजार के रिश्वत के वो आरोप लगा रहे हैं ऐसे में सवाल ये है कि क्या लाइसेंस बनाने गए लोगों से खुले आम कलर एक हजार रुपे की रिश्वत की बात करता है दरसल राइपोर परिवान विभाग के आठीयो साथ की ड्यूटी राजियुत्सम में लगी जिसके नापे परिवान विभाग के कलर को लाइसेंस बनाने की जिम्मेदारी दी गई थी जब लाइसेंस बनवाने वासनिक जी के पास गए तो उन्होंने साथ श्रब्दों में कहा कि एक हजार दो तब ही लाइसेंस बनेगा या तो साहब से बात करो साहब मतलब आठीयो प्रतीक शुक्ला जाइपोर लाइसेंस बनाने के लिए पदफ्त है अब देखने वाली बात ये है कि परिवहन विभाग नहीं जब उन्लाइन का सिस्टम बनाया है तो फिर इन रिश्वत खोड़ों का यहाँ पर दुकान किस तरह से चल रहा है पैसो दो फिर लर्निंग लाइसेंस लोग तो फार्म जमा करने गए जो असनीक सार करके यहां पा रहते लिए ट्राइल लेते हैं उसने का ठीक कर रहा है नहीं वह आज कहीं राज उस्तों का चल रहा है ना उसमें गए हुए हैं वह तो इनसे बात ही तो यह बोले कि ठीक आप आप अंभल उसकाद हम देखते हैं बोल बोलते हैं कि आपको एक हजार रुपर एक्ष्टर लगेगा जब आपका आगे कारवाई आपकी जो फार्म है उसके वाल आगे हम आपका बनाएंगे बोलें उनके जो बड़े साहब है उनसे बोलिये फिर पाइसा दी पर्दीप सुकला पर्तिक सुकला उनसे बात करें जी नहीं लेंगे लैंगे लेंगे तो एक हजार रुप्य कोई पीस का मांग रहे हैं जी रिष्वत मांग रहे हैं बोडिश्वती होगा पीस का नहीं होगा फीस तो हम मुझे फार्म में जम्हाब कार तूपकर चुके हैं जिपना कानूनी नियम से भाए दियो उसको बास मेरी आप से बात हुए थी कि आप सर से बात कर लिजीगा जब फार्म आएगा तो जब बोलेंगे तो फिर कर देंगे अभी तो आप सब का दना रहे हैं देख रहा हूं लुग उसको पहले बंद कर देजीगा मैं कोई स्टेट्मेंट नहीं दे पाऊंगा ठीक है सब्सक्राइब कर देंगे जब काम होगा अप लोगों से पैसे की मांग की जा रहे हैं तब ही लाइसेंस लर्निंग का बन पाएगा हम ले तो ऐसा नहीं मांगा है यहां पर आएंगे यहां पर आएंगे यहां पर आएंगे जी नहीं ऐसा पुछ भी नहीं है तो यह खुड़ा मामला जहां पर प्रश्रासन की तरफ से कहा जा रहा है कि उन्होंने ऐसा कुछ नहीं कहा हालां की लगातार आंग जंता या रूप लगारी है श्रिकाय दर्श करवा रही है कि परिवर्ण विभाग की खुछ अधिकारी रिश्वत लेने की दिमांद करें रिश्वत मांग रहे हैं तभी कहा जा रहा है कि लर्निंग लाइसेंस दिया जाएगा तो बिना रिश्वत के ड्राइविंग लाइसेंस नहीं मिलेगा जी आपको बता दूंट की परिवान विभाग में इतना भरश्वत रहे है कि सिर्फ लाइसेंस की बात ना करके परिवान विभाग में किसी काम पे आप नहीं कोई वाइटल करीद देंगे या कार खरीद देंगे उसके लिए ज़र्ग मीस बटा सकता है वही लाइसेंस बनने के लिए परिवान विभाग में बिन सब्सक्राहिएं खरीदान विन बना Sign अच्छी कार्याले में भी गये लोगों से बातशीत भी किया कुछ सामने निकल कर आया प्रूसी आपको बता दू कि जब मैं आप पर वामको सिकायच मेली किस तरह की बाते हो आप सामने निकल कर आ रही है तो लाजसेंस बनवाने गए तो उन लोगों से संपर किया तो आप वहाँ पर जाके पूरी चान दिन किये तो पूरी जानकारी ये सामने निकल कर आई कि अब देखने वाली बाते हैं तो आपको रोकूंगी हमाई साथ बीजेपी के प्रवक्ता राजीव चप्रवती दो चुके हैं बहुत स्वागत है आपका राजीव जी बीजेपी विश्टा चार को खत्म करने की बात करती है लेकिन राजीव में तो सरकार आपकी है देखी रहा हूंगे क्या कुछ चला परिवर्विभाद में जब तक रिश्वत नहीं दिया जाएगा तब तक लाइसेंस नहीं बनेगा परिवर्वागत है ऐसा हुआ होगा लेकिन ये पहले की ववस्ता चली आ रही है और हमारी सरकार कोशिच कर रहे है ओनलाइन सारे काम हो रहे हैं और उसके पहते इसको भी आगे अगर ऐसा हुआ है तो ये अम संग्यान में ले रहे हैं दोश्यों को पक्षा नहीं जाएगा और आने वाले समय में परदर्श्टा रही है और सारा सिस्टम वहते भी और लाइन करने के बादूरा जीव जी जनता इतनी तरस्त है बस्त अचार से कि एक हजार जब तक नहीं दिया जाएगा जब तक अधिकारियों के पॉकित में एक हजार नहीं जाएगा तब तक आपक आपके प्रदिश्टी चैनल में इसे आने के बाद हमने संयान किया है परिवान आयव की जी को इसके बारे में जानकारी दे दी गई है और श्री दिल जी जी सरकार बने में बहुत वक्त हो चला है उसके बादूर इस तरीकी के मामले अगर सामने आते है तो मुझे लगता है कॉंग्रिस के नेता फाहीम शेक मौझूद है बहुत स्वागत है फाहीम जी आपका ये पुड़ा मामला जहां एक तरह व्रश्टाचार को मुट करने के बात भादबास सरकार करती है लेकिन धरातल पर इसकी अकीकत इंडिया वोईस ने आपको दिखा दिये क्या कुछ अक अकारिये करत है इन जी जी मेडम नमस्कार आपने देखा क्या चक मिज विक हो काग जी वादें जो भी हो तुनावी वादे जो भी हो धरातल कि शकते हैं पि आंकfaक इंडिया वह बैस कि आपकी मीजिघे आपकी बातिया और उतर्या तक दे चिनल ने चला जेनल हैं कि प्रस पटवारी भी आज के देख पर राइपूर में जो पटवारी है और कई पटवारी भी खुले एक पर पीमांगजन के पैशे मंग रहे हैं राइस्टी विभाद, पटवारी विभाद, कलेक्टर विभाद, यहां तक की अब यह लाइसंस विभाद, हर जगा अर यह कैसा है। तोड़ने में हमें समय लग रहा है, उसने इमारत और इमारत बनाई, वरिवामी बाट रहे हैं। पत्रकार के साथ मारत पीटू इसके बाद थानेदार पैसा मंग रहा था, थानेदार मांडवली के लिए पैसा दे रहा था, थानेदार पैसा दे रहा था, उन्होंने पैसे की मांग की, पैसे की लुबावना दी, आपने आपके लग रहा है। यह तो होई बात इने मांग मोदी जी आज सक, आज सक मोदी पीट है, वह हमारे पंडिक जवार्डाल नहरू पर तिक्राप होते हैं। इसी तरह दुबेज बगेल जी के परिलिफ तिक्रापोने जवर्डशी का, आप पाच साल के तिक्रापोने साथ, जनादेश तो मिले है, आपकी सरकार है, दुबेज बगेल की सरकार है का, आज ज़ी भी आपने वीफस्ते बार रहे आप हैं। राजीर जी तोड़ने का हम प्रायद कर रहे हैं आने वाले समय में आपको इसकी शिकायत नहीं मिलेगी एक बिल्कुल यह नहीं जिया जा रहा है और यह सिस्टम के बैठे अधिकारी इस प्रकार करते हैं उसे हता दिया जाएगा और बिल्कुल इसी भी दोशियों को बक्षा नहीं जाएगा राजीर जी जिसके ख्लाद नहीं चली इस पर आज क्ल कर्वाई होगी के नहीं होगी आज देखिये मैं तंद्र में नहीं बैठा हूँ मैं तो स्रफ पार्टी का पक्ष रखता हूँ बिल मनूज लगतार बने वे हैं मनूज अभी तक क्या कुछ कारवाई की गई है क्योंकि इंजिया वो इसके तरफ से लगातार ये ख़बर दिखाई चारी है क्या कुछ पर शासन के तरफ से कारवाई की गई पिरहाल अभी उनकी ब्यस्टता चल रही है आज ब्यस्टता उनकी खत्म हो जाएगी वो संभावता जो है ये माना जा रहा है कि कल इस समाचार की जलने की बाद को कोई बल्कु क्या कुछ कारवाई की जाती है मनोज बहुत देखना बेहर दिल्चस्प होगा मौश रुप्या कि तरफ से देखना बेहर दिल्चस्प होगा खबरें बरते आगे लखना उसे बड़ी खबर सामने आ रही है यूपी की सियासत में पोस्टर वोर जा रही है यूपी की सियासी गलियार में पोस्टर वोर की चर्चा तेज है चारू ही हो मतादीश बटेंगे और कटेंगे प पोस्टर सपा नेता कामरान बेग ने यह पोस्टर लगाया है जिस पर सियासत फिर से शुरू हो गई है। यूपी की सियासत में पोस्टर वर्ठ हमने का नाम नहीं ले रहा। सियम योगी के बटेंगे तो कटेंगे वाले बयान के बाद, पोस्टर बाजी का जोई दोड है, यूपी की जन्सा खुब देख रही है, पोस्टर के जरीए सियासी दल एक दूसरे पर हमलावर है, आई दिन कोई न कोई पोस्टर रावसानी लखनाओ के सरकों में देखने को म आई थे हम लोग आज, तो फार्म आउन आईलन पुरा भर चुके हैं, उसके बाद हम लोग फार्म जमा करने गए, जो असनिक सार करके यहां पा रहते हैं प्रदेश्ट महामंत्री गोविन नारायन शुकला ने निश्कासित किया है पत्रकारों के परिजन बीजेपी जिलाध्यक्श के घगार मिलने पहुँचे हैं, बीजेपी जिलाध्यक्श ने बीजेपी प्रदेश अध्यक्श को पत्री लिखा था निश्कासन के बाद पवन अनुरागी को पुलीस ने बकर भी लिया है गिरफ्तार के लिया गया है पवन अनुरागी पाथी से निश्कासित भेई कर दिया जा चुका है पत्रकार पवन की गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे सरीला नगर पंचायत श्रेत्र के रहने बाले पीरत पत्रकार के लोगों की मांग गई है और ऐसी में पवन अनुरागी को गिरफ्तार के लिया गया है यह पुड़ा मामला अमीरपुर का है जहां पत्रकारों की पिटाई की आरूपी नगर पंचायत अध्यक्ष सरीला पवन अनुरागी की हाचपाफ से चुट्टी हो गई है पार्टी ने उन्हें बार का रास्ता जरूर दिखा दिया है लेकिन इस पर स्यास सब भी खूब की जा रही है एक लेश रादर ने एक ट्वीट भी लिखा तो मैं इस पूरे मामले पर स्यास सतेज है तो ही हमारे यूपिय स्टेट कोडिनेटर अनिल पाठक ने बीजेपी विदायक मनीशा अनुरागी सखास बातचीत की है सुनिए आप कॉल रिकॉर्ड कर रहा है मेरी आप जाइसी बात पर मैंने तो पहले ही बोला जब हमारे दलके हैं तो हमारे दलके लोगों के साथ ही फोटो होगी उनकी और किसी के साथ पर नहीं होगी वाकि विश्य जो विश्य जो वाला है जिस पर आप चर्चा कर रहे हैं तो तो मुझे लग लगे हुए हैं कुछ लोग तो गरफ्टार किये हैं इस तरह कि आरोप लग रहे हैं कि जैसे आपसे नजटी की है यह अपने आपको आपका रिष्टेदार भी बताता है कि आपको आपके संग्यान में हैं युझे हैं हों आपके संग्यान के यह यह जो आपके संग्यान में है तो वहीं आज छट महापर्व का दूसरा दिन है इस चार दिन के उत्सव में छट पूजा को लेकर धूम देखी जा रही है लोकास्था के महापर्व को लेकर आरा के गुपाली चौक पर खरीदारी जारी है महंगाई के कारण थोड़ा बाजार सोस्त है लेकिन लोकास्था का महापर्व को लेकर छट में व्रत करने वालों के द्वारा खरीदारी की जारी है वहीं ज़र्ट महापर्व को लेकर हमारे समधाता नेहा गुपता ने लोगों से खास बात चीत किये हैं सुनी अस्था का महापर्व को लेकर जहां एकोड आरा का बाजार रोनक दिख रहा है चार दिवसी यहां आयोजन है बता दे आज ख़ड़ना है कल नहाय खाई से शुरू हुआ इसके बाद कल जो दुखते हुए शूरी को अर्ध दिया जाता है उसके बाद आपको सुगा में उखते हुए शूरी को अर्ध दिया जाता है भोचपुर सही बिहार के विभीन हिस्सों में यहां आयोजन किया जाता है छट खोलेकर लोगों में गजब सा उसा है खास कर अगर बजार देखें तो आपको देखा दें कि फल का जो बजार है बिल्कुल सक चुका है और जो छट ब्रतिया है वो खरदारी कर रही है जानते हैं कि बजार में कोई जान नहीं है क्यों जान क्यों नहीं है? सहन करनी पर रही है, तमाम हिंदू मौत के घाट उतार दिये गए, मंदिर तोड़ दिया गया, लेकिन हम चुप्पी साधे रहे, उन्होंने पिया मोधी से नरोध करते वे कहा कि हिंदू के साथ जहां भी आना चाहिए, उनकी किसी भी तरह से मदद करनी चाहिए, महाकों में गया सनातनियों की दुगा ना लगाए जाने के फैसले पर बोलते वे, कहा कि भाजपा उतर प्रदेश में जो भी फैसले ले रही है, वह वेहद अच्छे फैसले है वही खबर मत्रों से जहां अगर आयुक्त ने मोटर साइकल से परिक्रमा मार्क का निरिक्षन किया, दरसल देव उठाने कादशी और अक्षे नाओमी पर लगने वाली परिक्रमा को देखते वे, नगर आयुक्त ने परिक्रमा मार्क का निरिक्षन के अगले वक्ते से मत्र प्रविंदावन में देवुत्थान एकादश्री और अक्षैनावमी की बड़ी ही परक्रमा लगेगी तो नगरायुक ने एक अम्यो को भी चिनहित किया वही हर्दोई में एक मुस्लिम युवक को एक हिंदू युवती के पीछे जाते हुए मंदिर के भीतर पकड़ लिया गया है मुस्लिम युवक का नाम शादाब है और वह शाह जहापुर के अल्ला गंज का निवासी है उससे श्रद्धालवों ने पकर कर पुलीस के हमाले कर दिया है वह सेसी टीवी वीडियो में एक हिंदू युवती के पीछे जाते हुए देखा गया तो पुलीस ने युवक को हिरासत में ले लिया है ये पूरा मामला सेसे टीवीवे में कैद हो गया जिसके बाद लोगों में खास्तों पर श्रद्धालवों में आख्रोश नसराया वही मुरादाबार जनपर के कुंदर के उप्चुनाओं के प्रचार में पहुंचे मंत्री धर्मवीर प्रजापती ने एक कारेकरम के दोरान लोगों को संबोधित करते रे कहा उप्चुनाओं में पार्टी का एक एक कारेकरता लगा हुआ है लोगों में उत्सा देखने को मिल रहा है तो लापकारी उप्चुनाओं का फायदा जनता को मिलेगा धर्मवीर प्रजापती ने ये कहा है कुंदर के उप्चुनाओं को लेकर डगाता सियासत घितेज है और ऐसे में दोरों ही पातिया अपनी ताकत जोपती हुई नसरारी है और ये खबर बाराबंकी से जाँ चाट पूजा पर रियातियों की भीर को लेकर बाराबंकी पुलीस सतरक नज़रा रही है बाराबंकी जिले में चाट पूजा पर रियल्वेस्टेशन और बस सज्टे पर रियातियों की भीर को नियंदेख कने के लिए और लोगों के सुरक्षक लिए पुलीस मल तैनाथ है तो बस और इल्वे स्टेशन पर चेकिंग अभ्यान भी चला जा रहा है डॉग स्क्वेट की भी तैनाथ ही की गई है लगातार कोई भी घटना और प्री घटना नहों इसको लेकर पुलीस पश्रासन बेहास अजग नसरा रहा है खबर अम्रोह से जान स्टन्ट बाजी का जानलेवा खेल थमने का नाम नहीं ले रहा दो ट्रैक्टर चालको का स्टन्ट करते हुए विडियो सोशल मीडिया पर वाइडल है और ट्रैक्टर चालको का ये स्टन्ट बाजी का ये विडियो सोशल मीडिया पर तहल का मचा रहा है को याज़्याबात में गारी खरी करने के विवाद में बुजरग मैलाँ से धकका मुख्यी और गारी ग्र। का युद्धिवी से घर से लापता स्वन का रुबारी का शब मिल से राके में हड़कम बच गया बदमाशों ने का रुबारी के मौत के बाद श्रब को जमीन में दफन कर दिया है घटना की सूचना मिलने के बाद परिजोनों में कुहरा मचा हुआ है तो तेवार की इस सीजन में परिवारों में हरकर मच गया है कुहरा मचा हुआ है अलांकि पुलीस पर ताल कर दी है साथू संटो से भी मिलटे हुए मुख्य मंत्री नितिश कुमार नसरा है सीम ने रिवर फ्रंट का भी इंडेक्शन किया इस वक्त की बड़ी खबर बखा से आ रही है जहां गंडक नदी में दो बच्चे डूब गए जिसके बाद इलाके में कोहरा मच गया दरसल पठखोली थानशत के कैलाशनगर वोड नमबर साथ स्थित गंडक नदी तप पर जब नदी घात पर खड़ी नाओ पर सवार बच्चों के पैर फिसलने के कारण दो मासों बच्चे नदी में डूब गए तस घटना के बाद परिवार में कोहरा मचा हुआ है